नमस्कार दोस्तों तो यहाँ पे हम percentage निकालना सीखेंगे। और ये देखिए, ये मैंने आपके लिए पहला सवाल लिया है कि 20 का 10 परसेंट निकालना सीखे। तो आपको ना 20 का 10 परसेंट निकालना है, ये आप कैसे निकालोगे, ठीक है? तो इसके लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले तो आप नीचे 20 लिखोगे, क्योंकि ऊपर भी 20 लिखा हुआ है तो हमें नीचे भी 20 लिखना है और 20 को ही हिंदी में 20 कहते हैं। फिर आपको एक साइन लगाना है और ये साइन होता है मल्टीप्लाई का, तो ये आपने लगा लिया, शायद आप इसे हिंदी में गुना भी कहते हो। नेक्स्ट आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए टेन लिखा हुआ है तो हम हूबहू टेन यहाँ पे लिख देंगे। और देखिए यहाँ पे percentage का साइन है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें percentage के साइन को अगर हटाना है तो अगर आप जब भी देखो ना कहीं पे percentage का साइन है, तो ये जो percentage का साइन है, अगर आपको इसको हटाना है, इसे हटाने के लिए आप क्या करोगे, आप नीचे लिखोगे बाय हंड्रेड, ओके। आप क्या करोगे, पहला जीरो दूसरा जीरो काटोगे, फिर पहला जीरो और दूसरा जीरो कट करोगे, तो टू इंटू वन क्या होता है, टू इंटू वन होता है टू, करेक्ट बात है। तो यहाँ पे हमें आंसर मिल गया कि ट्वेंटी का जो टेन परसेंट है ये टू होता है। इसी प्रकार चलिए हम इसी तरीका दो तीन सवाल और करते हैं, ठीक है। अब हम करते हैं कि इलेवन फिफ्टी का टेन परसेंट क्या होता है, ठीक है। तो अब हम वही करेंगे इलेवन फिफ्टी का टेन परसेंट, फिर हम इसे थोड़ा और हार्ड कर देंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा है eleven fifty okay into ten percent, यानी कि टेन percentage है ना, तो इसे हटाने के लिए बाय हंड्रेड। अब आप जीरो कट करोगे तो यहाँ पे आपने देखा कि ग्यारह सौ पचास का दस परसेंट होता है एक सौ पंद्रह। अब चलिए इसे हम थोड़ा और डिफ़िकल्ट बनाते हैं। डिफ़िकल्ट कैसे बनाएंगे, हम यहाँ पे एक और सवाल हल करेंगे कि बारह सौ का ओके ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होता है, ठीक है। अब तक हम खाली टेन परसेंट वाला कर रहे थे, अब हमने ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला करना है। तो नीचे आप लिखोगे ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है। नेक्स्ट आपको मल्टीप्लाई का साइन लगाना है और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी फाइव आप लिख दोगे। और जहाँ तक मैंने कहा था कि अगर percentage रहता है तो percentage की जगह आपको हंड्रेड लिखना है, तो यहाँ पे आप हंड्रेड लिख दोगे। दो जीरो दो जीरो आपने कट किया। अब यहाँ पे ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेल्व करना है हमें, तो देखते हैं कि ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेल्व कितना होता है। तो ये टू फाइव जो टेन, टू टू जो four plus one five, okay, one into five और one into two equal to two, ठीक है। अब हम इसे ऐड कर देंगे five five ten two one three, तो बारह सौ का जो पच्चीस परसेंट है ये आपका हो जाता है तीन सौ, सही है। चलिए अब हम कुछ और सवाल हल कर लेते हैं। हम आ जाते हैं नेक्स्ट पेज पर। यहाँ पे हम देखेंगे कि पंद्रह सौ का, इस पर हम एक और नंबर लेते हैं, सिक्सटी सेवन परसेंट कितना होता है, ठीक है।
तो fifteen hundred into sixty seven by hundred, ऊपर मैं हेडिंग लिख देता हूँ पंद्रह सौ का सिक्सटी सेवन परसेंट, ताकि आप लोग को भी याद रहे, पंद्रह सौ का सैंसठ परसेंट। तो देखते हैं कि सैंसठ परसेंट कितना होता है। तो यहाँ पे हम दो जीरो और दो जीरो कट करेंगे, ओके। अब हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी सेवन इंटू फिफ्टीन, तो फाइव सेवन जी थर्टी फाइव, यहाँ पे फाइव गया ना तो थ्री यहाँ पे आ गया, फाइव सिक्स जी thirty, thirty plus three, three thirty five आया यहाँ पे। यहाँ पे एक मल्टीप्लाई का साइन, वन सेवन जो सेवन और वन सिक्स जो सिक्स, तो five seven three ten, six three nine one ten, तो कितना आ रहा है एक हज़ार पाँच। तो पंद्रह सौ का सिक्सटी सेवन परसेंट जो आपका होगा वो होगा एक हज़ार पाँच। तो इसी तरीके से जो है आप कोई भी percentage निकाल सकते हो। एक लास्ट करते हैं फिर ये video ख़त्म करते हैं। इस बार करते हैं ट्वेंटी एट हंड्रेड का सेवेंटी थ्री परसेंट कितना होगा। तो ये पहले यहाँ पे मैं हेडिंग लिख देता हूँ ट्वेंटी एट हंड्रेड का सेवेंटी थ्री परसेंट, तो ट्वेंटी एट हंड्रेड लिखा हमने, फिर यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन, अब देखिए सेवेंटी थ्री नीचे यहाँ पे percentage का सिंबल है, इसे हटाने के लिए हम बाई नीचे हंड्रेड लिखेंगे, ओके। दो जीरो दो जीरो कट हुआ। अब देखिए seventy three into twenty eight, तो एट थ्री जो ट्वेंटी फोर, फोर का हाथ में carry two, fifty eight, okay into fourteen, तो देखते हैं आंसर कितना आता है, fourteen five four nine one ten one zero two, तो टू जीरो फोर फोर। एक बार इसे वापस से देख लेते हैं सही है कि नहीं, fourteen five four nine one ten, हाँ ये बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका टू जीरो फोर पर, इतना percentage आया, ठीक है, सेवेंटी थ्री परसेंट का। तो इसी तरीके से आप percentage निकाल सकते हो। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल कंटेंट दार्जिलिंग को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर से प्रेस करें ताकि आप कोई भी video मिस ना कर सकें। जल्द मिलेंगे नए video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद और जय श्री राम।